नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्रीकांत कुमार, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों, अगर आपको लोन की जरूरत पड़ गया है और अगर आपको कहीं से किसी से लोन नहीं मिल रहा है, बैंक जा जाकर अगर आप परेशान हो गए हैं, फिर भी अगर आपको लोन नहीं मिल रहा है, तो दोस्तों अब आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इस वीडियो में हम बताने वाले हैं फोन पे से किस प्रकार से आप लोन ले सकते हैं। 1000 से लेकर 15 लाख रुपए तक का आप बहुत ही आसान तरीका से लोन ले सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप घर बैठे बिना कहीं गए हुए लोन लेना चाहते हैं अपना मोबाइल फोन से, तो इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लेना है। अगर इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लेते हैं, 1000 से लेकर 15 लाख रुपए तक का लोन आपके Bank account में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो कैसे अप्लाई करना है, क्या इसका प्रोसेस है, सारा कुछ इस वीडियो में हम कंप्लीट बताने वाले हैं, इसलिए इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए, ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों बिना कहीं गए घर बैठे मोबाइल फोन से मात्र पाँच मिनट में लोन लेने के लिए सबसे पहले मोबाइल का प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। सर्च बॉक्स में टाइप करना है फोन पे, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस प्रकार से ऐप देखने के लिए मिल जाता है। इस ऐप को सबसे पहले अपना मोबाइल में इस प्रकार से इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद इस प्रकार से ऐप को ओपन कर लेना है। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर को टाइप करना है, प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो चलिए सबसे पहले इस ऐप में अपना मोबाइल नंबर डालकर हम लॉगिन हो जाते हैं। लॉगिन होने के बाद कुछ इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। जैसे आप स्क्रॉल डाउन करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देखिए फोन पे ऐप के द्वारा यहाँ पे देखिए स्पॉन्सर किया हुआ है, जिसमें यहाँ पे चार लिंक देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे जो दिख रहा है Buddy Loan के जो ऑप्शन, इसी के ऊपर सबसे पहले आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार के इंटरफेस ओपन हो जाता है। अब यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर को टाइप करना है और मोबाइल नंबर टाइप करते ही मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया जाता है। ओटीपी को इस बॉक्स में टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पे लोन अमाउंट को सबसे पहले आपको टाइप करना होगा, कितना आपको लोन की जरूरत है। सबसे पहले यहाँ पे लोन अमाउंट को टाइप करना है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए बताया गया है कि 1000 से लेकर 15 लाख रुपए तक का आप यहाँ से लोन लेने के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम यहाँ पे अप्लाई करते हैं 3 लाख रुपया। चलिए इस प्रकार से हमने यहाँ पे टाइप कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे एक ईमेल आईडी को टाइप करना है, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है, जिसमें यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है लोन का कैटेगरी कि आप किस प्रकार का लोन लेना चाहते हैं, personal loan लेना चाहते हैं या फिर बिजनेस लोन लेना चाहते हैं। सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है कि आप जॉब करते हैं या फिर बिजनेस करते हैं या फिर अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो उसके लिए आपको थर्ड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। तो जो आप करते हैं यहाँ पे सबसे पहले सिलेक्ट करना है।
तो हम जॉब करते हैं तो हमने यहाँ पे जॉब को सिलेक्ट कर लिए हैं। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए बोला गया है कि जो आपको सैलरी मिलता है बैंक में डायरेक्ट मिलता है या फिर आपको कैश मिलता है। सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। अब यहाँ पे company टाइप को सिलेक्ट करना है किस सेक्टर में आप काम करते हैं, प्राइवेट सेक्टर में, पब्लिक सेक्टर में या गवर्नमेंट में, जिसमें काम करते हैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे company के नेम को टाइप करना है, यहाँ पे company का पूरा address दे देना है, यानी company का एरिया का पिन कोड नंबर को दे देना है। इस company में आप कितने साल से काम कर रहे हैं सबसे पहले यहाँ पे आपको टाइप करना है, सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है कि इस company में जो आप काम कर रहे हैं किस पद पे काम कर रहे हैं। सबसे पहले यहाँ पे पद का नाम को टाइप करना है, उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है जिसमें अपना पर्सनल डिटेल्स को अब यहाँ पे फिलअप करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करना है, जेंडर को सिलेक्ट करना है, यहाँ पे हाई क्वालिफिकेशन को सिलेक्ट करना है, कितना पढ़े लिखे हुए हैं। उसके बाद यहाँ पे अपना पैन नंबर को टाइप करना है, पैन कार्ड पे जो आपका नाम होगा फर्स्ट नेम को इस बॉक्स में टाइप करना है, लास्ट नेम को इस बॉक्स में टाइप करना है, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे कम्युनिकेशन address को सबसे पहले सिलेक्ट करना है, जिस address पे आप रह रहे हैं, जिस घर में आप रह रहे हैं वो आपका खुद का है या फिर रेंट पर रहते हैं, जो भी है यहाँ पे सिलेक्ट करना है। तो चलिए मेरा खुद का है तो यहाँ पे सिलेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि करेंट address में आप कितने साल से रह रहे हैं, तो सबसे पहले यहाँ पे ईयर्स को सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे अपना एरिया का पिन कोड नंबर को टाइप करना है, नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज ओपन हो जाता है जिसमें यहाँ पे मंथली इनकम आपको यहाँ पे बताना होगा कि आप कितना मंथली इनकम कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मंथली इनकम यहाँ पे आपको टाइप करना है, जिस बैंक में आप लोन लेना चाहते हैं उस बैंक के नेम को सिलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए बताया गया है कि अगर आप क्रेडिट कार्ड का अगर आप बेनिफिट लेना चाहते हैं तो यस, अगर नहीं लेना चाहते हैं तो यहाँ पे नो वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे दिख जाता है सबमिट, सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद जैसे आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ सेकेंड वेट करना है। तो जैसा आपका सिविल स्कोर होगा उसके अनुसार से दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले लोन ऑफर किया जाएगा। दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हैं एप्लीकेशन स्टेटस रिसीव्ड हो गया है। अब आपको क्या करना है तो दोस्तों सबसे पहले जो है कि अपना Email आईडी को ओपन करना है। Email आईडी पर इंफॉर्मेशन को सेंड किया गया होगा कि आप कौन सी ऐप से, कौन सी वेबसाइट से लोन लेने के लिए एलिजिबल हैं और कितना जो है कि लोन अप्रूव हो गया है। ऐसे यहाँ पे भी जिस ऐप से आप लोन लेने के लिए एलिजिबल होते हैं उस ऐप का लिंक यहाँ पे सबसे पहले आपको देखने के लिए मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मेरा Email आईडी पे एक मेल आ गया है और जिसमें यहाँ पे देखिए बताया गया है कांग्रेचुलेसन और 2 लाख रुपए का लोन अप्रूव हो गया है, यानी हम 2 लाख रुपए तक का लोन ले सकते हैं। इस लोन को लेने के लिए यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट में बताया गया है कि आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, थ्री मंथ का बैंक स्टेटमेंट और सैलरी स्लिप होनी चाहिए। तो जिस ऐप से आप लोन लेने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं उस ऐप का नाम यहाँ पर सबसे पहले देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों पहला ऐप यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है ट्रू कॉलर। इस ऐप से आप जो है कि पचास हज़ार तक का लोन ले सकते हैं, डायरेक्ट आपके Bank account में लोन को ट्रांसफर कर दिया जाएगा। जिस ऐप से आप लोन लेने के लिए एलिजिबल होंगे उसी ऐप का यहाँ पे आपको नाम देखने के लिए मिलेगा और इसी ऐप को डाउनलोड करके सबसे पहले ई के वाई सी कंप्लीट करना है। उसके बाद फिर जो है कि आपके Bank account में लोन को ट्रांसफर कर दिया जाएगा। और दोस्तों ऐसे अगर आप लोन डायरेक्ट लेना चाहते हैं तो आपके मन में प्रश्न उठता रहेगा कि हम कौन सी ऐप को डाउनलोड करें प्ले स्टोर से जिससे हमें लोन मिल जाए। तो दोस्तों ये सब आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप इस वेबसाइट पे अपना डाटा बायो डालते हैं और जिस ऐप से आप जिस वेबसाइट से लोन लेने के लिए एलिजिबल होंगे उस ऐप का उस वेबसाइट का नाम यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा और इसी वेबसाइट पर इसी ऐप को डाउनलोड करके बस यहाँ पे आपको केवाईसी को कंप्लीट करना है। उसके बाद फिर आपके Bank account में लोन को ट्रांसफर कर दिया जाएगा। अब इस लोन का क्या इंटरेस्ट रेट लगने वाला है, कितना मंथ के लिए आपको लोन प्रोवाइड किया जाएगा, सारा कुछ जो है कि आगे का स्टेप में आपको पूरा डिटेल्स में बताया जाएगा। दोस्तों यहाँ पे एक चीज हम सलाह देना चाहते हैं कि अगर ज़्यादा आपको इमरजेंसी, ज़्यादा अगर आपको लोन की ज़रूरत पड़े तो ही दोस्तों वेबसाइट से और ऐप से लोन के लिए अप्लाई करें। अगर आपको ज़्यादा ज़रूरत नहीं है तो दोस्तों वेबसाइट से और ऐप से लोन के लिए आवेदन न करें, क्योंकि दोस्तों लोन तो आपको तुरंत का तुरंत मिल जाएगा, पर दोस्तों इसका इंटरेस्ट रेट जो है कि बहुत ही हाई रहता है। इसलिए लोन अप्लाई करने से पहले आपको सही तरीके से सोच लेना है और इंटरेस्ट रेट के बारे में सही से आपको देख लेना है। तो ज़्यादा अगर आपको इमरजेंसी है तो इस तरीका से आप जो है कि लोन ले सकते हैं अप्लाई करके।